दोस्तों, आज के इस Video Me हम बात करेंगे कि किस तरह से आप जो है Mycams App के द्वारा Mutual Fund में LUMSUM इन्वेस्टमेंट कर सकते हो। यानी जब भी मार्केट डाउन आए उस समय आपको जो है Mutual Fund में LUMSUM इन्वेस्टमेंट करना है, जिससे कि आपको जो उससे रिटर्न मिले वो रिटर्न आपको ज़्यादा मिल सके। तो Mycams App में जो है एट प्रेजेंट में 19 Mutual Fund जो है लिंक है। तो आप जो है अगर आपने उनमें से किसी में भी जो है इन्वे, इन्वेस्ट कर रखा है तो Mycams की ऐप के द्वारा आप बहुत ही आसानी से उसमें जो है LUMSUM Invest करके और हाई रिटर्न पा सकते हो। तो Video को शुरू से लास्ट तक देख के आप भी जो है आसानी से Mycams App द्वारा Mutual Fund में LUMSUM इन्वेस्टमेंट करें। Mycams App द्वारा Mutual Fund में LUMSUM इन्वेस्टमेंट करने के लिए आपको क्या करना है कि सबसे पहले आपको जो है Mycams की जो है ऐप है, ऐप को आपको इंस्टॉल कर लेना है। तो इसके लिए आपको आपके फ़ोन का गूगल प्ले स्टोर को ओपन करना है। ओपन करने के बाद वहाँ से आपको जो है Mycams जो है सर्च बॉक्स में जाके Mycams नाम टाइप करना है और सबसे फर्स्टली आपको जो है Mycams की जो ऐप है, ऐप को इंस्टॉल कर लेना है। अगर आप न्यू यूज़र है तो सबसे पहले आपको इसमें जो रजिस्ट्रेशन का प्रोसेस है उसमें रजिस्टर्स के ऑप्शन के ऊपर क्लिक करना है और क्लिक करने के बाद में आपको कुछ एक इन्फॉर्मेशन इसमें फिलअप करके और सबसे पहले अपना रजिस्ट्रेशन का जो प्रोसेस है वो कंप्लीट करना है। रजिस्ट्रेशन इसमें बहुत ज़्यादा जो है इन्फॉर्मेशन फिलअप करने की ज़रूरत नहीं, आपको कुछ एक इन्फॉर्मेशन ही फिलअप करना है। तो इसमें रजिस्टर एंड ट्रांजेक्ट का ऑप्शन जो दिया हुआ है उसके ऊपर क्लिक करके और आपको जो है आपकी ईमेल और आपका जो है पिन नंबर डाल के इसको कंटिन्यू कर देना है। कुछ एक इन्फॉर्मेशन डाल के आपको सबसे पहले इसमें जो है अपना रजिस्ट्रेशन का प्रोसेस कर लेना है। जैसे ही आप इसमें रजिस्ट्रेशन कर लोगे इसके बाद में आपका जो है इसमें यूज़र आईडी और पासवर्ड बन जाएगा। तो इसके बाद में आपको जो लॉगिन का ऑप्शन है, लॉगिन के ऑप्शन के ऊपर क्लिक कर देना है। जैसे ही आप लॉगिन के ऑप्शन के ऊपर क्लिक करोगे इस तरह का पेज आ जाएगा। इसमें ईमेल और पासवर्ड, यानी आपका जो ईमेल आपने ईमेल एड्रेस है वो ईमेल डालना है और जो पासवर्ड है वो पासवर्ड डाल के आपको इसमें जो लॉगिन का ऑप्शन नीचे दिया हुआ है आपको लॉगिन हो जाना है। यानी Mycams की एक ऐसी ऐप है जिसके द्वारा आप जो है एक ही ऐप के द्वारा जो है बहुत कुछ कर सकते हो। यानी आप जो है Mutual Fund से पैसों का विड्रॉल करना है वो भी कर सकते हो, LUMSUM इन्वेस्टमेंट भी कर सकते हो, अकाउंट का जो आपके Mutual Fund का अकाउंट बैलेंस है वो भी देख सकते हो, मिनी स्टेटमेंट भी देख सकते हो, उसमें आपकी नॉमिनी वगैरह, यानी आपको सब कुछ एक ही जगह कई म्यूचुअल फंडों का जो है बायोडाटा मिल जाएगा। तो जैसे ही मैंने लॉगिन किया इस तरह का पेज आ जाएगा। इसमें यहाँ पर आप देख सकते हो कि आपके कितने रुपए इसमें इन्वेस्ट हुए हैं, आपका जो है अभी कितना रिटर्न दे रहा है, आपको कितना दिन हो गए, यानी पहले ही होम पेज में ही आपको जो है सब कुछ शो कर, कर देगा। इसके बाद में आपने जिन जिन म्यूचुअल फंडों में इसमें इन्वेस्टमेंट कर रखा है उनकी पूरा का पूरा डिटेल भी आपको जो है फर्स्ट पेज में ही शो कर देगा। अभी जो है उसके लिए लमसम के लिए जहाँ पर मैंने एरो मार्क किया थ्री लाइन, उसके ऊपर थ्री लाइन के ऊपर आपको क्लिक कर देना है।
तो जैसे ही मैं थ्री लाइन के ऑप्शन के ऊपर क्लिक करूंगा, इस तरह का पेज खुल के मेरे सामने जो है शो हो जाएगा। इसमें जो तीसरा ऑप्शन है ट्रांजेक्ट का, ट्रांजेक्ट वाले ऑप्शन के ऊपर हमारे को LUMSUM इन्वेस्टमेंट करने के लिए ट्रांजेक्ट के ऑप्शन के ऊपर क्लिक कर देना है। तो जैसे ही मैं ट्रांजेक्ट के ऑप्शन के ऊपर क्लिक करूँगा, इस तरह का मेरे सामने फिर एक जो है पेज खुल के शो हो जाएगा। इसमें कई ऑप्शन है, जैसे न्यू पोलियो भी जनरेट कर सकते हो, इन्वेस्ट मोर यानी LUMSUM Invest कर सकते हो, म्यूचुअल फंड को स्विच कर सकते हो, रिडीम भी कर सकते हो, S T P, S W P यानी जो है ये ये जो यहाँ पर दी हुई है, इनके द्वारा अगर आपको कुछ और भी करना है तो आप जो है यहाँ से कर सकते हो। अभी LUMSUM Invest के लिए जहाँ पर मैंने राउंड सर्किल किया है, जो इन्वेस्ट मोर का ऑप्शन है, इन्वेस्ट मोर वाले ऑप्शन के ऊपर हमारे को क्लिक कर देना है। तो जैसे ही आप करोगे इस तरह का पेज आ जाएगा और इस तरह का आपके सामने एक एनएवी का चार्ट भी इसमें खुल के जो है शो हो जाएगा। इसमें दिया हुआ है कि आप यूपीआई के द्वारा, NetBanking या नच मेंडेंट के द्वारा अगर अपना पेमेंट करते हो तो आपको जो है एनएवी कब अलॉटमेंट होगी, आपका एडजस्टमेंट कब होगा, एनएवी आपको जो है कब की जो है इश्यू की जाएगी। इसके बाद में इसमें टाइम पीरियड भी दिया हुआ है कि किस माध्यम से जो है पेमेंट डेबिट करवाने पर उसका टाइमिंग क्या है। तो ये आपको जो है पहले रीड कर लेना है कि किसमें द्वारा इन्वेस्ट करने पर हमारे को जो है ज़्यादा फ़ायदा होगा, यूपीआई या फिर NetBanking. इसके बाद में इस तरह का पेज आ जाएगा। इसमें सबसे पहले दिया हुआ है म्यूचुअल फंड नेम, यानी सबसे जो पहला ऑप्शन है म्यूचुअल फंड नेम, तो इसके पहले ही ऑप्शन के ऊपर आपको क्लिक कर देना है। तो जैसे ही आप पहले वाले ऑप्शन के ऊपर क्लिक करोगे, क्लिक करते ही जिन जिन म्यूचुअल फंडों में आपने इन्वेस्ट कर रखा है पूरे के पूरे म्यूचुअल फंड आपके सामने शो हो जाएंगे। तो जिस भी म्यूचुअल फंड में आपको जो है LUMSUM इन्वेस्टमेंट करना हो उसके ऊपर आपको क्लिक कर देना है। तो पूरे के पूरे म्यूचुअल फंड शो हो जाएंगे। जिस भी म्यूचुअल फंड में आपको इन्वेस्ट करना है उसके ऊपर क्लिक कर देना है। नीचे वाले ऑप्शन में पोलियो नंबर, इन्वेस्टर नाम, ये ऑटोमेटिक जो है सर्च करके और ले लेगा। तीसरा ऑप्शन है प्लान टाइप, डायरेक्ट और रेगुलर। अगर आपने जो है म्यूचुअल फंड अगर आपने खुद से ओपन किया है यानी डायरेक्ट ओपन किया है तो डायरेक्ट के ऑप्शन के ऊपर आपको क्लिक कर देना है, और रेगुलर यानी किसी ब्रोकर के द्वारा अगर आपने ओपन करवाया है तो आपको जो है रेगुलर कर देना है। तो ये इसमें आपको ध्यान रखने वाली बात है, डायरेक्ट करूं या रेगुलर करूं, खुद ओपन किया है तो डायरेक्ट, ब्रोकर के द्वारा अगर ओपन करवाया है तो रेगुलर आपको जो है कर देना है। जैसे ही आप इसके रेगुलर या डायरेक्ट के ऑप्शन के ऊपर क्लिक करोगे, इसके बाद में जो नीचे का ऑप्शन दिया हुआ है सेलेक्ट स्कीम, आपकी जो है स्कीम में उसी तरह से जो है शो हो जाएगा। वो स्कीम आपका जैसे किस में है, स्मॉल कैप है, मिड कैप है, लार्ज कैप में इन्वेस्टमेंट है, मल्टी कैप है या फ्लेक्सी कैप है, वो आपको जो है शो हो जाएगा। तो वो आपको देख लेना है। इसके बाद में उसी के नीचे आपको जो है एनएवी और एनएवी की डेट। तो दोस्तों जब भी आप जो है किसी भी Mutual Fund में, चाहे कोई भी Mutual Fund हो, X Y Z mutual fund में आप लमसम इन्वेस्टमेंट तभी करना है जब आपकी एनएवी आपको रेड रंग में शो कर रही है और जो ग्राफ भी आपको रेड रंग में ही शो कर रहा है और ग्राफ आपका जो है नीचे की तरफ जा रहा हो, क्योंकि लमसम इन्वेस्टमेंट में तभी आपको जो है इसका फ़ायदा मिलेगा कि एनएवी आपका रेड रंग का मतलब है कि आपके जो है Mutual Fund की एनएवी टूट रही है और टूटते हुए एनएवी में अगर हम इन्वेस्टमेंट करेंगे तो फ्यूचर में चल के जैसे ही यह Mutual Fund ग्रो करेगा तो हमारे को जो है इसके द्वारा अच्छा रिटर्न मिलेगा। तो ये एक ध्यान रखने वाली बात है, चाहे आप Mycams से करो, किसी Mutual Fund की पर्टिकुलर ऐप के द्वारा इन्वेस्टमेंट करो लमसम, या किसी NetBanking के द्वारा आप लमसम इन्वेस्टमेंट करो, तो ये एनएवी का आपको जो है पक्का ध्यान रखना है। इसके बाद में आपको जो है सेलेक्ट आईडीसीडब्ल्यू ऑप्शन, अगर आप जो है डायरेक्ट है, मैं ये पूरा का पूरा प्रोसीजर डायरेक्ट का बता रहा हूँ, तो डायरेक्ट में आपको सेलेक्ट करने की ज़रूरत नहीं है। इसके बाद में इंटर अमाउंट आरएस, यानी आप इसमें जो है कितना रुपए लमसम में जो है इन्वेस्ट करना चाह रहे हो, तो इसके नीचे लिखा हुआ आपको मिल जाएगा कि हम जो है मिनिमम इसमें कितने रुपए इन्वेस्टमेंट कर सकते हैं। तो उतने रुपए जो है मिनिमम इन्वेस्ट करना ही है, उससे ज़्यादा मैक्सिमम आपके पास जितना रुपया हो, आपके पास जितना अमाउंट हो, आप इसमें फिलअप करके और इसमें लमसम जो है इन्वेस्ट कर सकते हो। तो ये हो गया। इसके बाद में mode of payment, mode of payment में आपको NetBanking और यूपीआई, आपने उधर जो है एनएवी का जो चार्ट देख ही लिया होगा किसमें ज़्यादा फ़ायदा हो रहा है, तो मैं ये NetBanking के द्वारा आपको बताऊंगा। इसके बाद में सेलेक्ट पेमेंट बैंक, बैंक का नाम ऑटोमेटिक शो हो जाएगा। सेलेक्ट मोबाइल नंबर, ये भी ऑटोमेटिक शो हो जाएगा। इसके बाद में टर्म्स एवं कंडीशन, टर्म्स एवं कंडीशन का जो चेक बॉक्स है इसके ऊपर आपको क्लिक कर देना है। और इन्वेस्ट नाउ जो सबसे नीचे कोने में जो इन्वेस्ट नाउ का ऑप्शन दिया हुआ है, इन्वेस्ट नाउ के ऑप्शन के ऊपर आपको क्लिक कर देना है। तो जैसे ही मैं इसमें इन्वेस्ट नाउ के ऑप्शन के ऊपर क्लिक करूँगा, एक गाइडलाइन आएगी, इसको ओके कर देना। फिर ये आपके सामने एक बार जो है आपकी परचेज समरी जो है पूरी की पूरी शो हो जाएगी। इसको आपको एक बार जो है तसल्ली से देख लेना है कि इसमें अगर कुछ आपको लगे डाउट हो तो आपको जो है इसमें एडिट करके और इसको जो है ठीक कर लेना है। अगर आपको लगे कि सब कुछ सही है तो आपको सबमिट कर देना है। इसमें आपकी जो है पोलियो नंबर हो गई, स्कीम से रिलेटेड हो गया, बैंक हो गया, आपने जो अमाउंट पीछे सेलेक्ट किया है वो हो गया और आपका मोबाइल नंबर हो गया। तो आपको इसको तसल्ली से जो है रीड करके और सबमिट कर देना है। जैसे ही मैं सबमिट करूँगा, अभी जो है मैं पूरा का पूरा प्रोसेस जो है NetBanking के द्वारा करूँगा। तो मैं जो है मेरे को ये जो एक्सिस बैंक मैंने सेलेक्ट किया था तो मेरे को एक्सिस बैंक की NetBanking की साइट मेरे सामने इस तरह से जो है खुल के शो हो जाएगी। अगर आप यूपीआई के द्वारा करोगे तो आपको जो है यूपीआई पर ये ऑटोमेटिक ही ट्रांसफ़र कर देगा।
तो इसमें आपके, आपके जो NetBanking की यूज़र आईडी और पासवर्ड आपने जो सेट कर रखा है वो यूज़र आईडी और पासवर्ड यहाँ पर जो है NetBanking का डाल देना है और जो है इसको अब लॉगिन कर देना है। आगे का पेज आपके सामने जो है ऑटोमेटिक खुल के शो हो जाएगा। तो इस तरह से हम जो है NetBanking से कर सकते हैं। अगर आपको यूपीआई से करना हो तो अगर आपने पीछे जो है ऑप्शन में यूपीआई किया है सेट तो यूपीआई से भी आसानी से कर सकते हो। तो मैंने ये यूज़र आईडी पासवर्ड डाल के इसको लॉगिन कर दिया है। पेज लोडिंग हो रहा, थोड़ा सा टाइम लग सकता है और जो है जैसे ही पेज लोडिंग होगा इस तरह का नेक्स्ट पेज आपके सामने खुल के शो हो जाएगा। ये आपकी जिस तरह से आपकी बैंक की NetBanking होगी, जैसे मेरे बैंक की NetBanking में ओटीपी आ रही है, कई कईयों में ओटीपी नहीं आती है, तो अभी मेरे पास जो है इसकी ओटीपी आ गई है, तो मेरा जो रजिस्टर्ड मोबाइल नंबर है उसके ऊपर ओटीपी आ जाएगी, तो वो ओटीपी डाल के और जो है पेमेंट अप्रूव कर देना है। ये तो हो गई एक्सिस बैंक की। आपने चाहे रजिस्टर्ड आपका जो बैंक है एक्सिस हो, एचडीएफसी हो, इसके बाद में एसबीआई हो, यानी एक्स वाई जेड कोई भी बैंक हो, इसी तरह से आपको करना है। यानी ये घबराने की ज़रूरत नहीं है कि हाँ ये तो एक्सिस से हो रहा है, मेरा तो एचडीएफसी का है या किसी और का है, तो ऐसे ही होगा। तो इस तरह से आप देख सकते हो कि मैंने जितने रुपए किया था मेरा जो है डेबिट हो गया है और वापस फिर ये आपको जो है MyCams की ऐप के ऊपर ही ला देगा। तो इस तरह से दोस्तों आप जो है NetBanking के द्वारा Mutual Fund में आसानी से LUMSUM इन्वेस्टमेंट कर सकते हो। फिर भी आपको इसके रिगार्डिंग किसी भी प्रकार की कोई क्यूरी हो, कुछ नहीं समझ में आ रहा हो, कमेंट बॉक्स में ज़रूर लिखे, जितना हो सकेगा पूरी हेल्प करूंगा। Thank.